हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे NZ versus UGA dream11 prediction, यानी कि न्यूजीलैंड और युगांडा का मैच है। दोस्तों एक चीज आपको बता दूं, ना तो न्यूजीलैंड ना तो युगांडा क्वालिफाई करने वाली अगले राउंड में। फर्स्ट टाइम एवर न्यूजीलैंड पहले ही राउंड में सुपर एट से पहले ही बाहर हो जाएगी। क्यों? क्योंकि भाई यहाँ पे आपको एक चीज बताना चाहूंगा बेहद जरूरी, न्यूजीलैंड अफगानिस्तान से हार गई थी, न्यूजीलैंड वेस्ट इंडीज से हार गई है और दोनों अफगानिस्तान वेस्ट इंडीज इस ग्रुप से क्वालिफाई करेंगी अगले सुपर एट के लिए। First time ever New Zealand super eight stage से बाहर है, लेकिन अपने रिस्पेक्ट के लिए वो बेस्ट करना चाहेंगे। इंटरेस्टिंग मैच रहेगा, मजा आएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल में पांच लाख लोग जुड़ चुके हैं, यदि आप नहीं जुड़े तो लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन टॉप कमेंट में, जरूर जुड़ जाएं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको सारे ऑफिशियल अपडेट्स देता हूँ गेम चेंजर के साथ और वॉइस मैसेजेस के साथ। ये आपने जरूर काम कर लेना है, ध्यान रख के चलिएगा। साथ ही में अगर आपने यूट्यूब पे हमारी वीडियो देख ही रहे हो, नीचे आप आओगे तो लाइक बटन मिलेगा, ये लाइक प्रेस करेंगे, मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। लाइक करके चैनल पे जरूर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए, ताकि मैं जितनी वीडियोस डालूं सबसे पहले आप दोस्तों देख सकें। मैं आगे बढ़ना चाहूंगा दोस्तों, यहां आप देख रहे हो इस ग्राउंड के बारे में, ये जो ग्राउंड है Brian Lara stadium Tarouba Trinidad. Decent scoring हो जाती है, मीडियोकर स्कोरिंग ज़्यादातर आपको देखने को मिलती है, लेकिन कुछ यूजेज के बाद यहाँ पे आपको दोस्तों क्रैक्स भी आते दिखते हैं, स्पिनर्स भी गेम में आते दिखते हैं। तो ऐसा नहीं है कि हैवी रन्स बनेंगे, एक मीडियोकर स्कोरिंग मेरे हिसाब से आप कह सकते हो, उम्मीद कर सकते हो। इवन पिछले दो मैचेस आप देख लो, यहाँ पे आप देखोगे भाई 149 किया वेस्ट इंडीज ने, जो न्यूजीलैंड से चेज नहीं हुआ, 18 में से 13 विकेट फास्ट। Then match 29 हुआ, पीएनजी ने 95 किया, अफगानिस्तान ने इजी चेस किया, 13 में 8 विकेट फास्ट, एक स्पिन 4 रन आउट। कहीं ना कहीं फास्ट बॉलिंग का एडवांटेज रहा है, लेकिन विकेट आफ्टर यूजेज स्पिन को भी सपोर्ट देता है, तो हो सकता है स्पिन भी थोड़ा गेम में आ जाए। न्यूजीलैंड काफी फेवरेट है इस मैच में, जो मैंने नोटिस किया है पीएनजी की टीम फास्ट बॉलर्स को नहीं बढ़िया खेल पा रही, तो यहाँ पे आपको इनफैक्ट युगांडा की टीम फास्ट बॉलर्स को नहीं अच्छा खेल पा रही, यहाँ पे आपको फास्ट बॉलर्स को ट्राई करना है। अब ये आप देख रहे हो इस वेन्यू के स्टैट्स, फिलिप्स ने 40 मारे, फिन एलन 26, सैंटनर 21 not out, बाकी स्कोरिंग लास्ट मैच में अच्छी कर नहीं पाई न्यूजीलैंड। बॉलिंग में अगर आप देखोगे ट्रेंट बोल्ट 3 विकेट, जो बहुत अच्छा सीवीसी ऑप्शन है, टिम साउदी 2 विकेट, लॉकी फर्गसन 2 विकेट, नीशम और सैंटनर को भी एक एक विकेट मिला। न्यूजीलैंड के सारे बॉलर्स कवर करिएगा, क्योंकि यहाँ पे युगांडा लगभग ऑल आउट होगी ही, और न्यूजीलैंड के जो फास्ट बॉलर्स है Trent Boult, Tim Southee, Lockie Ferguson, जो खेले आपके लिए बेस्ट सीवीसी ऑप्शन रहेंगे। ये सबकी रिसेंट फॉर्म थी जिसकी आपको देखनी है, देख लो। मान लो कोई चेंज होता है तो आपको पता रहना चाहिए। न्यूजीलैंड ने अपने दोनों मैचेस में काफ़ी चेंजेस किए, पहले मैच के बाद दूसरे में 3 चेंजेस कर दिए। रचिन रविंद्रन को टीम लेके आई है, देन दोस्तों जिमी नीशम को खिलाया गया, मैट हेनरी को ड्रॉप किया गया, which was surprising, but जो टीम ने चेंजेस किए वो बताने आपको जरूरी है। टिम साउदी भी टीम लेके आई थी। तो इनकी स्कोरिंग कैसी रही है देखते हैं। दो में से दो मैच ये हारे हैं, भले ही अफगानिस्तान से हारे हो बुरी तरह, देन वेस्ट इंडीज से हारे सेम इसी वेन्यू पे। कॉनवे साहब 8 और 5 रन किए, one of the best batters जो इस टूर्नामेंट फ्लॉप हुए हैं। फिन एलन 0 और 26, नॉट प्ले पहला मैच रविंद्रा, दूसरे मैच में 10, विलियमसन 9 और 1, मिचेल 5 और 12, 18 और 40 ग्लेन फिलिप्स, नॉट प्ले और 10 रन जेम्स नीशम, सेंटनर 4 और 21 नॉट आउट। देन स्कोरिंग आप देखोगे और किसी से आई ही नहीं है। गेंदबाजी फिर भी टीम ने ठीक करी है, लेकिन बल्लेबाजी तो बिल्कुल ही टीम की नहीं चली है। ग्लेन फिलिप्स के अलावा ज़्यादा किसी ने काम किया भी नहीं। अब देखो बॉलर्स बहुत यूटिलाइज हुए हैं, दोनों मैचेस में एक एक ओवर किया डेरियल मिचल ने, लेकिन इनको कुछ खास हेल्प नहीं हुई, दोनों मैच में एक एक ओवर किया था। फिलिप्स दो मैच में एक ओवर, नौ रन देके जीरो विकेट। ब्रेसवेल ने एक मैच में तीन ओवर किए, पिछला खेले नहीं, लास्ट मैच ये खेले ही नहीं। नीशम ने यहाँ पे चार ओवर सत्ताईस पे एक पूरे ओवर कर दिया, अच्छी डाली थी। सेंटनर पूरे ओवर करते हैं ज़्यादातर। पिछले मैच में सिचुएशन दूसरी थी, इनको दो ही ओवर मिले, छः ओवर इक्यावन पे एक, क्योंकि शेरफेन रदरफोर्ड टिक गए थे जो कि लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है। Trent Boult, Lockie Ferguson, Tim Southee आपको मेन पेसर्स चार चार ओवर देंगे। साउदी चार और इक्कीस पे दो, बेहतरीन चेंज था, लास्ट मैच में आके बढ़िया रहे। लॉकी ने दोनों मैच में अच्छी बॉलिंग करी है, ट्रेंट बोल्ट भी दोनों मैच में अच्छी बॉलिंग करे हैं, क्योंकि विकेटें भी मिली हैं पांच और मेडन भी डाला है। मैट हेनरी साहब पहला मैच खेले, उसमें अच्छी बॉलिंग करी, दूसरा मैच खेले नहीं है। तो सिंपली आपको बता दूं, इन्होंने बहुत सारे ऑप्शन रख लिए हैं मेरे को लगता है न्यूजीलैंड ने, जिसमें वो कंफ्यूज हो रहे हैं। हम उनके बेस्ट बॉलर्स को बैक करेंगे और अपनी टीम अच्छे से अच्छी बनाएंगे। स्कोरिंग में और कोई बेंच पे जो है, चार रन किए चैपमैन ने पहले मैच में, दूसरे में खेले नहीं। ऐसे ही जीरो ब्रेसवेल दूसरा मैच खेले नहीं, मैट हेनरी बारह दूसरे मैच खेले नहीं। तो ये सारी बात हमने कर ली न्यूजीलैंड की। फुल स्टैट्स इन्फो आप टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड पूरा देख रहे हो आपकी स्क्रीन पे। मैं आपको युगांडा पे ले आया हूँ। युगांडा की टीम अच्छी टीम है दोस्तों, लेकिन एक नई टीम है। इस लेवल पे न्यूजीलैंड के सामने मुझे नहीं लगता ज़्यादा टिक पाएगी। रिसेंट फॉर्म आप सबकी देख सकते हो। युगांडा कोई भी चेंज कर सकती है क्योंकि इनके लिए ये टूर्नामेंट खत्म हो चुका है, शायद किसी प्लेयर को मौका देना चाहें। ये फिलहाल इनकी टीम दिख रही है आपको। Simon Ssesazi left hand right hand opening पे रखेंगे रॉजर मुसाका के साथ, बल्लेबाजी क्रम में चेंज भी हो सकता है। ये टीम ने स्कोरिंग नहीं करी है, गेंदबाजी से फिर भी पॉइंट्स निकाले हैं, तो आप इनके बल्लेबाजों को इग्नोर करो, बॉलर्स को टीम में रख लेना, स्पेशली अगर युगांडा बॉल फर्स्ट करे। तीन में से एक मैच ये जीते हैं, दो हारे हैं। इन्होंने जो मैच जीता पीएनजी से जीता था, वो भी एक बहुत लो स्कोरिंग मैच हुआ था। यहाँ अगर आप देखोगे रॉजर मुसाका हैट्रिक कर दी जीरो रन की, जीरो जीरो जीरो, चार एक चार साइमन सेजाजी। रॉबिन्सन बोया ने पहले मैच में चौदह किए, रियाजत ने दूसरे मैच में तैंतीस, और देखोगे किसी का स्कोर ही नहीं है। भाई ये भाई साहब जुमा मियागी अच्छा कर रहे हैं, तेरह और तेरह रन किए, रियाजत ने तैंतीस, बाकी किसी का स्कोर ही नहीं है। तो बैट से तो ये टीम को भूल जाओ, इस टीम के बॉलर्स को रखो, बल्ले से कोई रन कर भी देगा तो दस बारह रन है, उससे ज़्यादा नहीं है, लेकिन विकेट के आपको पता है डिसेंट पॉइंट हो सकते हैं। तो बल्ले से ये टीम टोटल फ्लॉप है, ज़्यादा ध्यान मत देना, न्यूजीलैंड के बॉलर्स को बैक करना। अगर आपको लेना ही है इनके बॉलर्स रखो, स्पेशली जैसे जुमा मियागी, ये बंदे ने दोनों मैच में तेरह रन भी कर दिए, दो मैच में सात ओवर भी हैं, तो इसको आप रख सकते हो। ब्रायन साबा तीन मैच बारह ओवर पांच विकेट है, टीम के कप्तान भी है, इनको आप रख सकते हो। कॉस्मस कोई आता डेथ बॉलर है, यॉर्कर अच्छी डालते हैं, तीन मैच में पांच विकेट, इनको रख सकते हो। बेस्ट स्पिनर इनके अल्पेश रामजनी, तीन मैच ग्यारह ओवर चार विकेट है, इनको आप रख सकते हो। बाकियों पे ज्यादा ध्यान मत दो। रियाजत अली शाह ने एक ओवर किया, बल्लेबाजी भी करते हैं ठीक, इन्होंने ही इकलौता स्कोर किया तीस प्लस का, जिस मैच में युगांडा जीती थी पीएनजी से, और कुछ आपको अच्छा नहीं देखने को मिला ज्यादा युगांडा की टीम से। बॉलर्स पे ध्यान दो, न्यूजीलैंड के मेन प्लेयर्स रखो ज्यादा से ज्यादा। इनके बल्लेबाजी से भी आप देखोगे रौनक पटेल चार रन, बिलाल आठ रन, बाकी दो मैच खेले नहीं वो। फुल स्टैट्स इन्फो देख सकते हो ताकि आपको युगांडा के प्लेयर्स का अंदाजा लग जाए कौन कितना बढ़िया है ये बॉलर्स में। मैं आपको क्वालिफाइंग स्टैट्स पे ले आया हूँ, किस तरीके से युगांडा अफ्रीकन क्वालिफायर्स में विन करी थी, आप देख सकते हो top scorers, top wicket takers.
बेस्ट प्लेयर रियाजत अली शाह निकले थे, लेकिन रियाजत इस टूर्नामेंट में बॉलिंग नहीं कर रहे, इसलिए मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर रहा। अगर बॉलिंग कर जाएं तो और अच्छे हो जाएंगे। ये युगांडा के वार्म अप मैच के स्टैट्स हैं, आप देख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। शायद इस मैच में आपको फ्रेड अचलियाम खेलते दिख जाएं, अभी तक एक भी मैच नहीं खेले, लेकिन वही बात है भाई, ये चीज़ देख के चलना कि ये युगांडा के वार्म अप स्टैट है, न्यूजीलैंड ने वार्म अप खेला नहीं और वो हार भी रही है। अब चलिए अपनी टीम करने हम चलते हैं। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करेंगे। अब विकेट कीपिंग में आपको डिवॉन कॉनवे मिलेंगे, बेहतरीन खिलाड़ी हैं, बेहतरीन प्रदर्शन भी रहा है, लेकिन आजकल के टूर्नामेंट में आप देखोगे वर्ल्ड कप जैसे लेवल पे परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। पिछले दो मैचेस में भी फ्लॉप हुए हैं, बट मैं कहूँगा इतने मेन इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं कि इनको विकेट कीपर के तौर पे रखोगे, स्पेशली युगांडा के सामने। फिन एलन भी ओपनिंग पे है, युगांडा के सामने मैं रखना चाहूँगा, उम्मीद करूंगा फिन एलन और डिवॉन कॉनवे दोनों ओपनर्स अपना दमखम इस मैच में दिखाएं जो टूर्नामेंट में नहीं दिखा है। Simon Siaji left hand player, Roger Musaka, इन्होंने तो तीनों मैच में जीरो मारे हैं, और फ्रेड अचलियाम खेलते भी हैं तो इनका काम विकेट कीपिंग सही है, बल्ले से ये कुछ नहीं करते हैं, तो मैं तीनों को नहीं लेके जा रहा। मैं आ गया हूँ बल्लेबाजी सेक्शन पे। केन विलियमसन टू डाउन आ रहे हैं, रचिन रविंद्रन वन डाउन। अगर न्यूजीलैंड चेस कर रहा है तो हम यहाँ पे एक को ही लेके जाएंगे रविंद्रन को, लेकिन अगर पहले बल्लेबाजी कर रहा है दोनों को लेना पड़ेगा। ग्लेन फिलिप्स कुछ ऑफ ब्रेक और सबसे बेहतरीन बल्लेबाजी करिए। डेरियल मिचेल थ्री डाउन, एक आधा ओवर कर रहे हैं, बढ़िया बल्लेबाजी करना जानते हैं लेकिन इस टूर्नामेंट में नहीं कर पाए। देन रचिन रविंद्र नंबर तीन पे है, कुछ लेफ्ट आर्म स्पिन भी करते हैं इसलिए इनको रख रहा हूँ। बाकी और किसी बल्लेबाज को लेने का मतलब ही नहीं है, स्पेशली मैं रियाजत अली शाह को ही कह सकता हूँ लेना है तो, और किसी को नहीं। और राउंडर्स में आपको मिचेल सेंटर को ज़रूर रखना है, यहाँ पे न्यूजीलैंड के ही नीशम को भी रख रहा हूँ, लास्ट मैच में ओवर किए थे इस रीजन से। बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों Trent Boult, Lockie Ferguson, Tim Southee, तीनों मेन मैंने बॉलर न्यूजीलैंड के रख लिए हैं। ये न्यूजीलैंड के प्लेयर तो आपको रखने ही रखने हैं जो मैंने रिकमेंड किए हैं। मैं दोस्तों अभी के लिए यहाँ पे क्लेन विलियमसन को भी रख रहा हूँ, बट जरूरी नहीं है रखना। अगर न्यूजीलैंड चेस करेगा मैं छोड़ दूंगा, ठीक है। हो सकता है फिर मैं युगांडा का एक प्लेयर बढ़ा लूँ। फिलहाल मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, मैं रख रहा हूँ अल्पेश रमजनी को। और इवन अगर आपको यहाँ पे ना एक काम करिए, अभी विलियमसन को ड्रॉप करते हैं, विलियमसन को हम तब रखेंगे न्यूजीलैंड की बॉल फर्स्ट हो तो, ठीक है। यहाँ ऑलराउंडर में अभी मैं रख रहा हूँ ब्रायन मसाबा, मैंने रमजनी को रखा है, और कॉस्मस क्यूआता भी एक ऑप्शन है जो डेथ बॉलर है, या फिर आप ले सकते हो एक छुपा रुस्तम मियागी जिन्होंने दोनों मैच में तेरह तेरह रन किए हैं, बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। तो ये हमारी फिलहाल के लिए ऑप्शन आई। सीवीसी के जो बेस्ट ऑप्शन है दोस्तों, देखो यहाँ पे मेरे हिसाब से मैंने ना फजल फरूकी की बॉलिंग देखी थी युगांडा के सामने, खेल नहीं पा रही थी युगांडा की टीम, इसीलिए एक्चुअली 62% लोगों ने बोल्ट को कैप्टन किया, जो हम भी करेंगे। वाइस कैप्टनसी के विकल्प बहुत है, टिम साउदी है, लॉकी फर्गसन है, सेंटनर है, इनके साथ ही मैं जाना चाहूँगा। फिलहाल मैं लॉकी फर्गसन को चूज कर रहा हूँ। ये मेरी दोस्तों टीम बनती है। If New Zealand bowl first, maximum bowlers उनके कवर किए हैं। अगर आपको फिर से शक है ना मिचेल ने दोनों मैच में एक एक ओवर डाले हैं कि फिर डाल देंगे, तो आप ले लेना, वरना मेरी यही टीम है। बाकी रमजनी, मसावा, मियागी, अगर पहले बॉलिंग नहीं है युगांडा की, इनकी जगह मैं अपनी टीम में डेफिनेटली चेंज करूंगा, maybe Williamson, maybe Mitchell, maybe Glenn Phillips, क्योंकि न्यूजीलैंड की अगर बैट फर्स्ट है तो वो भाई बड़ा स्कोर करेगी, ये चीज़ आपको भी मालूम है। तो मे बी मैं अभी भी इनमें से रिकमेंड कर रहा हूँ कि आपको चेंज करना है तो कर लो, हो सकता है मैं भी करूँ, और मेरी हंड्रेड परसेंट कोशिश है इस मैच का फाइनल अपडेट आपको मिले, कोशिश ज़रूर है, I will try my best. बाकी मेरी ये टीम है, captain vice captain Boult Ferguson. अब ग्रैंड लीग में आप क्या कर सकते हो, ग्रैंड लीग में कॉनवे के साथ जा सकते हो, विकेट कीपर भी हैं, बढ़िया ओपनिंग भी करते हैं। मान लो साठ रन भी मार दिए युगांडा ने, जो शायद इस मैच में मुश्किल ही हो उनके लिए न्यूजीलैंड के सामने, तो अगर ये तीस पैंतीस रन एक दो कैच कर जाए अच्छे पॉइंट हो जाएंगे। फिलहाल मेरी ये टीम है, उम्मीद करता हूँ इसके थ्रू आपको हेल्प हुई। अगर कोई भी चेंज होगा आपको इन्फॉर्म करूंगा। अगेन न्यूजीलैंड डोमिनेट रहेगी, भले ही टूर्नामेंट से बाहर हो गई है, ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर रखे। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में मिलने आऊँगा, तब तक के लिए ध्यान रखिए।